Hello students, how are you? I hope you all will be fine. Welcome to my YouTube channel. Today we will discuss about the graph of a linear equation in two variables. Today we will learn how to draw the graph of a linear equation in two variables. हमें एक टू वेरिएबल्स में लीनियर इक्वेशन गिवन होगी और हम उसका ग्राफ ड्रॉ करना सीखेंगे। कल हमने क्या किया था? कल हमने सीखा था अगर हमारी कोई भी लीनियर इक्वेशन गिवन होती थी टू वेरिएबल्स में तो हमने उसके सॉल्यूशन फाइंड आउट करने सीखे थे। एंड जहाँ आपको ग्राफ ड्रॉ करना है तो ग्राफ ड्रॉ करने से पहले सबसे पहले काम क्या होगा आपका, आपको ग्राफ ड्रॉ करने के लिए पहले उस इक्वेशंस के different different solutions find out करेंगे, ठीक है। और हमें पता है linear equation in one variable, linear equation in two variable में आपके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होते हैं, तो आप four to five solutions find out कर लेंगे। एंड फिर उसके बाद आपने सीखा था plotting numbers on Cartesian plane, तो आपके जो जो पॉइंट आएंगे वहां से उनको आप क्या करेंगे, कार्टेशियन प्लेन में प्लॉट करेंगे एंड उन पॉइंट को आप क्या करेंगे, मिला देंगे, तो आपका क्या बन जाएगा, ग्राफ बन जाएगा गिवन इक्वेशन का। ओके, एंड आप एक चीज हमेशा माइंड में रखेंगे, आप जब भी सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे वहां पे आप एक बार ग्राफ ड्रॉ करने के लिए एक बार x की वैल्यू जीरो रखेंगे, एक बार y की वैल्यू जीरो रखेंगे। X और y दोनों की वैल्यू जीरो रख के जरूर आप वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ये मैं क्यों बोल रही हूँ, जब जीरो रखेंगे तो आपको पता चल जाएगा x जीरो है तो y भी जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर दोनों वैल्यू जीरो आ जाती हैं तो इसका मतलब आपका जो लाइन का ग्राफ जाएगा वो कहाँ पे जाएगा, ओरिजिन से पास होगा। जो आपका ओ पॉइंट होता है ना ओरिजिन, उससे पास आउट होगा। Okay, so we will start our first question. Draw the graph of x plus two y is equal to six. X plus two y is equal to six आपको एक लीनियर इक्वेशन गिवन है टू वेरिएबल्स में, इसका ग्राफ ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सॉल्यूशंस फाइंड आउट करेंगे। सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने हमने कल सीखे थे और दो सॉल्यूशन आपको फाइंड आउट करने ही करने हैं। कौन कौन से, जीरो, एक बार x को जीरो, एक बार y को जीरो। तो जब हमने x को जीरो रखा तो y की वैल्यू आई हमारे पास थ्री। फिर हमने टू ले लिया, x को टू रखा तो y की वैल्यू भी आई टू, x को फोर रखा तो y की वैल्यू आई वन, एंड जब हमने y को जीरो रखा तो x की वैल्यू आ गई आपके पास सिक्स। X और y दोनों को एक एक बार जीरो जरूर पुट करेंगे। ओके, अब ये है हमारे पास सॉल्यूशन आ गए। सॉल्यूशन इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। अब आपका नेक्स्ट काम क्या होगा, अब देखिए ऐसी टेबल आपने कहाँ की थी, 3.4 जो एक्सरसाइज थी आपकी लास्ट एक्सरसाइज, वहां पे प्लॉट करने सीखे थे ऐसे पॉइंट्स। इससे पॉइंट क्या क्या बनेंगे आपके, Zero x zero y three, x की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू टू, एक्स की वैल्यू फोर, वाई की वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू सिक्स एंड वाई की वैल्यू क्या है आपकी जीरो। ठीक है, तो पहले आप प्लॉट करेंगे इन पॉइंट्स को आपके कार्टेशियन प्लेन में। एक्स की वैल्यू जब जीरो है और वाई की वैल्यू क्या है थ्री, एक्स की वैल्यू जीरो तो यहीं पे रहेगी और वाई की वैल्यू थ्री कहाँ पे होगी, यहाँ पे। तो जब एक जीरो होता था तो उसी लाइन पे जो आपकी ये लाइन होती थी, जैसे अगर x का पॉइंट जीरो होता और y, y की वैल्यू होती आपके पास, तो वो वैल्यू कहाँ बनती थी आपकी, y axis पे बनती थी, जीरो थ्री, ये पॉइंट बनेगा आपका। नेक्स्ट पॉइंट क्या आता था, अगर यहाँ पे y zero होता और x की वैल्यू आती तो जो x का जो पॉइंट होता वहां पे आपका वो पॉइंट बन जाता। ठीक है, नेक्स्ट आपका है x की वैल्यू टू एंड y की वैल्यू टू, कहाँ आएगी, x to यहाँ पे है और y to यहाँ पे है। तो हम क्या करते थे, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते थे यहाँ से, एक स्ट्रेट लाइन यहाँ से, तो ये पॉइंट आपका, ये दोनों जहां पे भी मिलती थी आपकी, वो पॉइंट क्या होता था आपका, ये पॉइंट क्या बन जाएगा आपका टू टू। यहाँ से भी टू लेंगे वर्टिकल डिस्टेंस, यहाँ से टू लेंगे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ये जहां मीट करेंगे ये इस पॉइंट पे मीट करेंगे, ये आपका क्या बनता था, ये पॉइंट बन जाता था। नेक्स्ट क्या निकालना है आपको, फोर वन। ठीक है, x की वैल्यू है आपकी फोर एंड y की वैल्यू कितनी है वन, x की वैल्यू है आपकी फोर एंड y की वैल्यू है आपकी वन, तो ये पॉइंट क्या बनेगा आपका फोर वन। नेक्स्ट क्या है आपका, x की वैल्यू सिक्स एंड y की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू सिक्स और y की जीरो है तो x axis पे ही सिक्स है, वो पॉइंट क्या बन जाएगा आपका सिक्स जीरो। तो ये ये पॉइंट बन गए आपके। जो जो पॉइंट आपने निकाले वो पॉइंट आपने इस कार्टेशियन प्लेन में क्या करवा दिए, ड्रॉ करवा दिए। अब आप क्या करेंगे, ये जो लाइन आई है आप इनको, जो जो पॉइंट आए हैं इनको मीट करवा देंगे। ठीक है, जो पॉइंट आए इनको मीट करवा देंगे। ये पॉइंट जो मीट करेंगे ये आपकी क्या हो जाएगी, किस लाइन की equation, x plus two y is equal to six, इस लाइन की इक्वेशन बनेगी। कैसे फाइंड आउट करेंगे आप, ड्रॉ ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे किसी भी लाइन का, आपको कोई लीनियर इक्वेशन गिवन है टू वेरिएबल में, आप पहले उसके सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे, उन सॉल्यूशंस की टेबल बनाएंगे। Four to five solutions enough हैं ग्राफ ड्रॉ करने के लिए। फिर टेबल से आपको पता है कैसे आप पॉइंट्स बनाते हैं। ठीक है, X की वैल्यू ज़ीरो, क्योंकि पहले x का कोऑर्डिनेट आता है फिर y का कोऑर्डिनेट आता है। तो पॉइंट बन गए आपके zero three two two four one and six zero. अब इन पॉइंट्स को आपने प्लॉट करना भी सीखा है कार्टेशियन प्लेन में लास्ट चैप्टर में, तो आपने इन पॉइंट्स को क्या कर लिया, प्लॉट कर लिया आपके कार्टेशियन प्लेन में, और इन प्ले इन पॉइंट्स को क्या करवा दिया, मीट करवा दिया एक लाइन से, वही आपकी क्या बनेगी, लाइन की इक्वेशन बनेगी। Okay, Your next question is given the point 1 2, find the equation of a line on which it lies, how many such equations are there. आपको कौन सा पॉइंट गिवन है, 1 2, find the equation of a line, एक लाइन की इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, ऑन विच इट लाइज, जहाँ पे ये पॉइंट लाई करे, ऐसी लाइन की इक्वेशन फाइंड आउट करनी है जहाँ पे ये पॉइंट जिस लाइन पे लाई करता हो 1 2। How many such equations are there, आपके पास ऐसी कितनी इक्वेशन बनेंगी जो वन टू पॉइंट से, आपके पास लाइंस की लाइन की कितनी इक्वेशन बनेंगी जो वन और टू पॉइंट से आपकी क्या होती हो, पास आउट होती हो। ठीक है, आपका सॉल्यूशन क्या दिया हुआ है, one two. Here one two is the solution of a linear equation. One two linear equation का आपको क्या दिया हुआ है, सॉल्यूशन। तो आपको एक ऐसी लाइन फाइंड आउट करनी है ना जिसपे ये दोनों पॉइंट क्या करते हो, लाई करते हो। पॉइंट लाई करने का मतलब है, अब देखिए ये जितने पॉइंट थे इस लाइन पे लाई कर रहे हैं आपके, ठीक है, zero three two two four one six zero, तो इस पॉइंट पे लाई कर रहे हैं, तो इस पॉइंट लाइन के सॉल्यूशन थे तभी लाई कर रहे हैं ना। सेम यही चीज यहाँ पे होगी आपकी, अगर ये पॉइंट लाई कर रहे हैं किसी लाइन पे तो उस लाइन के क्या होंगे, सॉल्यूशन होंगे। तो आप क्या करेंगे, x की वैल्यू है वन और y की वैल्यू है टू, तो आप लाइन बनाएँगे, जैसे आपने लिख दिया x plus y, x की वैल्यू कितनी है वन और y की वैल्यू कितनी है टू, तो वन प्लस टू कितना होना चाहिए आपके पास, थ्री। तो ये वैल्यू किसके इक्वल रहेगी, थ्री के इक्वल। राइट हैंड साइड में आप वो वैल्यू लिखेंगे, यहाँ आप अपनी मर्जी से x plus Y लिख दो, फोर एक्स माइनस वाई लिख दो, टू एक्स प्लस वाई लिख दो, x plus two Y लिख दो, लेकिन राइट साइड में आप क्या लिखेंगे, हमेशा राइट साइड में वैल्यू लिखेंगे। ये जो पॉइंट दे रखा है ना, इसको पुट करेंगे लेफ्ट साइड में, वहाँ से जो आंसर आएगा वो राइट साइड में लिखेंगे, तभी ये सॉल्यूशन बनेगा, क्योंकि ये सॉल्यूशन है ना इस इक्वेशन का, जो अपने को इक्वेशन बनानी है। अब देखो वन प्लस टू थ्री आएगा कि नहीं आएगा, तो आप लेफ्ट साइड में कुछ भी लिख लो, जो भी लिखेंगे x और y की वैल्यू, वहाँ पे x और y की वैल्यू पुट करके जो आंसर आएगा वो राइट साइड में लिखेंगे। अब देखिए अगर आपके पास लाइन की इक्वेशन है, आपने लिख दिया y minus x, y minus x लिखेंगे क्या होगा, two minus one, two minus one is equal to one, तो टू माइनस वन जब रखा वन के इक्वल आया तो राइट साइड में क्या लिखेंगे, वन। नेक्स्ट आपने लिख दिया टू एक्स माइनस वाई, तो टू एक्स की जगह वन, टू वन जा टू, Minus y, two minus two क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो राइट साइड में क्या आएगा? ज़ीरो। अब ये सारे तीनों लाइंस में ये सॉल्यूशन बन रहा है आपका वन एंड टू। तो यहाँ से आपका क्या कंफर्म हो रहा है? अभी तो आपने तीन लाइंस की इक्वेशन निकाल दी जिसके पॉइंट क्या क्या है, वन और टू। आप बहुत सारी निकाल सकते हैं, चाहे आप four x plus five y रख लो, चाहे आप nine x plus eight y रख लो, जो भी रखेंगे आपकी वहाँ से डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू आती जाएँगी। तो ऐसी कितनी लाइंस हो जाएँगी? इनफाइनाइट लाइंस हो जाएँगी। So there are infinitely many linear equation passing through one two. तो वहाँ पे आपकी बहुत इनफाइनाइट लीनियर इक्वेशन होंगी जो इस पॉइंट से पास आउट करती होंगी। वैसे भी फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ, अब जैसे ये पॉइंट है आपका, कोई भी पॉइंट है ये किसी, जैसे ये कार्टेशियन प्लेन मान लिया आपने, ये पॉइंट है। अब देखिए ये लाइन इससे पास आउट कर रही है, ये लाइन भी इससे पास हो रही है, ये लाइन भी इससे पास हो रही है, ये लाइन भी पास हो रही है, ये लाइन भी पास हो रही है। तो अगर प्रैक्टिकल आप देखें तो देखो कितनी भी लाइन पास करवा सकते हो, यही चीज आपने क्वेश्चन के थ्रू की है कि इनफाइनाइटली मैनी लाइंस होंगी जो पास करेंगी इस पॉइंट से। Okay, thank you class.